तो जो लोग 4K में वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं और एक PC Build की ओर देख रहे हैं तो ये वीडियो का अंत तक जरूर देखेगा। दोस्तों मेरा नाम है GauravBhatt, आप सभी का स्वागत है animfx के यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो दोस्तों आज जो है बिल्ड करने जा रहे हैं 4K budget PC Build। तो यहाँ पर जो हमारे पीसी एक्सपर्ट है राजू भाई, तो यहाँ पे पूरा कॉन्फ़िगरेशन जो है बजट में हो जाए और परफॉर्मेंस जो है काफ़ी बेहतर मिले, उस तरह से जो है पूरा पीसी कॉन्फ़िगरेशन सेटअप किया है। तो यहाँ पे राजू भाई प्रोसेसर जो है आपने राइजन सिलेक्ट किया है लेटेस्ट वर्जन, इसका डिटेलिंग बताइए।
जो गौरव अभी के जो सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है वो फोर के की रिक्वायरमेंट है। मतलब कि जो कोई भी वन डी एक्स है, कैनन का यू एस आर है या तो सोनी का अल्फ़ा वन है, जो भी DSLR Camera आ रहा है उसमें four K video editing, four K की जो फाइल बनती है और उसके लिए एडिटिंग के लिए जो अच्छा सा पीसी चाहिए, ठीक है।
हम्म
तो मतलब यही होता है कि जो बड़ा बजट वाला तो पीसी बनता ही है और उसमें एडिटिंग हो जाता है, लेकिन हम ऐसा कॉम्बिनेशन करते हैं कि जी अपना बजट भी बना रहे और फोर के एडिटिंग का हमारा जो पर्पज़ है वो भी सॉल्व हो सके और फुली प्रोफेशनल पीसी हम बना सके, इसलिए आपके साथ ये शेयर कर रहे हैं।
हम्म जी, तो बजट की बात करें तो करीबन वन लाख दस हज़ार के पंद्रह बीस हज़ार के बीच में जो है इसका बजट रहने वाला है। तो यही बजट में आपको राइजन नाइन मिल जाता है। उसके साथ जो इम्पोर्टेंट है ग्राफिक कार्ड, तो यहाँ पे ग्राफिक कार्ड आपने कौन सा सजेस्ट किया है राजू भाई?
हाँ, मैं जो ग्राफिक कार्ड की बात कर रहा हूँ तो ग्राफिक कार्ड हमने एनवीडिया का क्वाड्रो सजेस्ट किया है टी वन थाउजेंड वाला। चारों का चारों उसमें फोर के का पोर्ट है और साथ में आप जो दो एट के वाला भी एलईडी लगा सकते हैं, दो एट के का एलईडी या तो फोर के वाला चार एलईडी एक साथ आप चला सकते हैं। एट नाइन्टी सिक्स क्यूडा कोर है उसमें, वन सिक्सटी जी बी पी एस की उसकी जो बैंडविड्थ है मेमोरी की, डी डी आर सिक्स वाला ग्राफिक कार्ड है और फोर के के लिए पूरा का पूरा कैपेबल है।
तो प्रोसेसर जो है वीडियो एडिटिंग में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि सारी प्रोसेस प्रोसेसर की मदद से होती है और उससे आपका वीडियो एडिटिंग का जो है परफॉर्मेंस रहता है, फास्ट चले या स्लो चले, तो ज़्यादा से ज़्यादा कोर मिले, इसलिए जो है यहाँ पे राजू भाई ये प्रोसेसर में क्या ऐसा है कि आपने यही सजेस्ट किया?
अरे जो गौरव सबसे इम्पोर्टेंट है प्रो फोर के के लिए, फोर के रेंडरिंग के लिए वो है प्रोसेसर का कोर। जितना ज़्यादा प्रोसेसर का कोर होता है उतना हम फोर के का रेंडर में स्पीड मिलती है। तो हमने यहाँ राइजन नाइन सिलेक्ट किया है। राइजन नाइन का three nine double zero X वाला प्रोसेसर। अभी जो राइजन में कई प्रोसेसर मिले, three nine double zero X है, three nine double zero X T है, five nine double zero X है, ठीक है। ये सब कुछ राइजन नाइन वाला ही प्रोसेसर है, लेकिन सभी में बारह कोर है और हम यहाँ डिस्कशन कर रहे हैं बजट की, तो ये सबसे बजट वाला प्रोसेसर है, फिर भी उसमें बारह कोर ट्वेंटी फोर थ्रेड मिल रहा है।
हम्म।
और साथ में क्या है, उसकी जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो थ्री पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ है और साथ में बूस्ट फ्रीक्वेंसी है फोर पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ मिल जाती है और सेवेंटी एम बी कैच मिल जाती है।
ओके।
तो ये सबसे बढ़िया प्रोसेसर है। और दूसरी बात ये है कि मोस्ट ऑफ प्रोसेसर जो है तो उसमें क्या है, अलग से आपको लिक्विड कूलिंग डालना पड़ता है। इसके साथ अपनी जो स्टॉक कूलर फैन दिया हुआ है तो मतलब कि जो पाँच छः हज़ार या जो मोर देन आप जो भी चाहते हैं वो आपका बजट में कटौती हो जाती है, तो अलग से आपको लिक्विड कूलिंग डालना नहीं पड़ता है।
जी। बिल्कुल। तो अगर इसके अलावा कोई इंटेल में जाना चाहे तो?
तो इंटेल में अगर आई नाइन वाला प्रोसेसर है जो इलेवन जनरेशन का आ गया है, इलेवन नाइन हंड्रेड के वाला, तो वो भी इसकी कॉस्टिंग है इससे ज़्यादा जो पाँच से छः हज़ार ज़्यादा है।
हम्म।
और साथ में उस उसमें जो कूलिंग फैन नहीं आता है तो आपको छः हज़ार का कूलिंग फैन डालना पड़ता है। तो मतलब कि जो बारह से चौदह हज़ार का जो डिफरेंस रहता है, तो और फिर भी जो परफॉर्मेंस है ये दोनों का जो पैरेलल रहता है, इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं पड़ता है।
सिमिलर। बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि अभी क्या है कि इंटेल वर्सेस राइजन ऐसा चल रहा है।
हाँ, ये चल रहा है।
जी।
तो हम तो यहाँ पे जो मेनली क्या है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट है जो हमारा वर्क होना चाहिए परफॉर्मेंस में, वो उसमें प्रोसेसर कोई भी हो, फिर भी सभी कस्टमर यही चाहते हैं कि जो उसका पीसी अपने बजट में बने और परफॉर्मेंस वाला बने।
बिल्कुल।
तो मेरा हमेशा यही कोशिश रही है कि मैं उसके बजट में अच्छा परफॉर्मेंस वाला पीसी दे सकूँ।
तो यही एक जो कन्फ्यूज़न रहता है कि भाई प्रोसेसर जो भी आप ले रहे हो, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग कोई एक एक्सपर्ट बंदा ही बता सकता है कि आपके बजट के हिसाब से कौन सा बेहतर है। कई बार इंटेल का भी रहता है तो वो आपका बजट के ऊपर डिपेंड रहता है और आपकी रिक्वायरमेंट क्या है उसके ऊपर। तो इसीलिए अगर आपको PC Build की रिक्वायरमेंट है तो आप इंक्वायरी वगैरह करके जो है आप पीसी के लिए भी जो है आगे बात कर सकते हो। तो यहाँ पे अभी नेक्स्ट जो है मदरबोर्ड, जो ये मदरबोर्ड कौन सा है राजू भाई?
ये हमारे अगले वीडियो में हमने दिखाया था जो राइजन सेवन वाला थ्री सेवन, उसमें जो मदरबोर्ड डाला था यही मदरबोर्ड हम इसमें यूज़ करते हैं। मदरबोर्ड में देखिए जो तीन टाइप के मदरबोर्ड आते हैं, एक एंट्री लेवल का है, दूसरा ये मिड रेंज का मदरबोर्ड है और सबसे हायर वाला जो एक्स फाइव सेवेंटी वाला। लेकिन जो मदरबोर्ड का जो मेन रोल होता है क्या है कि वो कितनी हार्ड डिस्क को होल्ड कर सके, कितना यूएसबी पोर्ट हो और जो प्रोसेसर का सपोर्टेशन है। तो यहाँ पे ये मदरबोर्ड में सभी फीचर्स है कि जो मैक्सिमम वन ट्वेंटी एट जी तक रैम सपोर्ट करता है, दो एन वी एम ई सपोर्ट करता है, चार हार्ड डिस्क इसमें मिल जाती है, वाईफाई और ब्लूटूथ पिन में रहता है। तो ये मदरबोर्ड हमारा बजट वाला भी है और परफॉर्मेंस वाला भी है।
जी बिल्कुल।
इसीलिए ये मदरबोर्ड चुना है हमने।
जी बिल्कुल। और इसमें वारंटी कितनी है?
ये देखिए प्रोसेसर, मदरबोर्ड, ग्राफिक कार्ड सब में तीन साल की वारंटी मिल जाती है कंपनी की।
जी जी। और साथ में जो एसएसडी ड्राइव डाली है तो ये सैमसंग की जो है एसएसडी ड्राइव है।
हाँ गौरव, ये सैमसंग की 980 सीरीज की सबसे लेटेस्ट वाली एसएसडी है। इसमें दो टाइप की एसएसडी आती है 980 में, जो जनरेशन फोर वाली है 980 और 980 प्रो है।
हम्म ओके।
इसकी हमें जो डेटा ट्रांसफ़र स्पीड मिलती है पैंतीस सौ एम बी पी एस से फाइव थाउजेंड एम बी पी एस तक मिल जाती है। और जो 980 प्रो सीरीज़ की है उसकी सेवन थाउजेंड तक है data transfer speed.
Read and write okay.
लेकिन यहाँ पे हम जो बजट पीसी बना रहे हैं, मैं बार बार ये शब्द यूज़ कर रहा हूँ बजट पीसी, क्योंकि ये जो प्रोफेशनल पीसी है फिर भी बजट पीसी है, इस और इसीलिए मैं इसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहता हूँ।
हाँ बजट जी। जी। बिल्कुल।
तो मैंने जो इसमें सैमसंग की 980 सीरीज़ की सिलेक्ट की है, दुनिया में सबसे बड़ा वाला जो चिप मैन्युफैक्चरर है सैमसंग है, और उसकी सबसे बढ़िया की बढ़िया एसएसडी मिल जाती है, साथ में पाँच साल की वारंटी भी आती है, इसीलिए मैं सजेस्ट करता हूँ।
हम्म बढ़िया है। नेक्स्ट जो है पावर सप्लायर जो इम्पोर्टेंट होता है, पूरा PC Build तो हो जाए बट पावर देना बहुत इम्पोर्टेंट है, तो अच्छा वाला जो है पावर सप्लायर कौन सा रहेगा आपके हिसाब से?
मेरी जो फर्स्ट चॉइस है वो सबसे अच्छी चॉइस में कि जो जो पावर सप्लाई 80 प्लस ब्रोंज तो होना ही चाहिए अच्छे पीसी के लिए। दूसरी बात, उसका जो मदरबोर्ड, प्रोसेसर, ग्राफिक कार्ड जो भी लगने वाला है उसी हिसाब से उसका एक कैलकुलेशन होता है, साथ में कितनी हार्ड ड्राइव लगानी है। लेकिन हम जो पीसी देते तो साथ में एक हार्ड ड्राइव के साथ देते हैं, और बाद में जो हमारा जो कस्टमर है वो अपग्रेड पीसी करने, स्टोरेज अपग्रेड करने के लिए दूसरी हार्ड ड्राइव डालते हैं और तीसरी डालता है, इसी तरह से ज़्यादा हार्ड ड्राइव डालते रहते हैं।
हाँ।
और साथ में जब वर्क चालू रहता होता है तो तभी ये डेटा कॉपी के लिए यूएसबी ड्राइव भी दो तीन यहाँ लगी रहती है, तो इसके लिए अच्छा पावर सप्लाई होना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल।
तो मैंने ये कूलर मास्टर का 750 वोट का जो पावर सप्लाई चुना है, 80 प्लस ब्रोंज वाला है और पाँच साल की वारंटी वाला है, जो अच्छा परफॉर्मेंस देता है।
तो अभी इसमें इम्पोर्टेंट होती है रैम, और यहाँ पे राजू भाई ने रैम जो सजेस्ट की है।
देखिए गौरव, ये जो हम यहाँ पे फोर के एडिटिंग वाला पीसी बनाने रहे, ठीक है, अपने जो अगले वीडियो में हमने जो पीसी वीडियो एडिटिंग का बने उसमें सोलह जी बी, लेकिन फोर के की जो रिकमेंडेशन है उसके लिए थर्टी टू जी बी तो मिनिमम चाहिए ही। उससे कम में हम अगर ऐसा सोचे कि हमारा फोर के स्मूथली चल जाएगा तो ऐसा नहीं, क्योंकि फोर के की फाइल जो लार्ज फाइल होती है, जो एच डी की फाइल होती है उससे चार गुनी ज़्यादा उसकी साइज़ होती है, और उतनी साइज़ है जो भी हम पीसी ऑन करें तो पूरा का पूरा है वो हमारे रैम में लोड होता है सभी फाइलें।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा बिल्कुल। जी।
तो बड़ी फाइल होल्ड करने के लिए ज़्यादा रैम होना, ये सिंपल कैलकुलेशन है।
बिल्कुल।
और हमने ये यहाँ पे जी स्किल की जो रिप्चो सीरीज़ की रैम है बत्तीस सौ मेगा जी वो सिलेक्ट की है, वो सोलह सोलह जी बी और दो मॉड्यूल डाल रहे हैं। और अगर जो बेटर परफॉर्मेंस और ज़्यादा चाहते हैं और ज़्यादा थोड़ा सा बजट हो तो हम सिक्सटी फोर जी बी भी डाल सकते हैं, तो थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा।
बिल्कुल।
लेकिन ये इसमें आपका काम चल जाएगा बिना दिक्कत के।
जी बिल्कुल। तो काम चल जाएगा अगर आप और इन्वेस्ट करना चाहते हो और परफॉर्मेंस और अच्छा चाहिए तो आप सिक्सटी फोर जी बी भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक कैबिनेट जो है वो कौन सा सजेस्ट किया आपने?
हाँ, कैबिनेट मैंने यहाँ पे जो हम थोड़ा सा जो एक लाख ऊपर का पीसी बनाते हैं तो कैबिनेट जो लुक वाली चाहिए और राइजन नाइन डाल रखा है तो वेंटिलेशन भी चाहिए, अगर एक्स्ट्रा फैन हमें डालना है तो डाल भी सके।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। ओके। हम्म।
तो यहाँ पे मैंने जो कोर्सर की जो स्पेस जीरो वन है वो कैबिनेट सिलेक्ट कर रखी है। उसमें हमको चार ड्राइव हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं, एक्स्ट्रा एस एस डी लगा सकते हैं, साथ में एक बैक में एक सौ बीस एम एम का फैन लगा सकते हैं, आगे दो एक सौ बीस एम एम का फैन की फैन भी लगा सकते हैं और टॉप में भी दो वन ट्वेंटी एट फैन की स्पेस है, यानी कि हम लिक्विड कूलर भी टू फोर्टी एम एम का डाल सकते हैं।
हम्म। ओके बिल्कुल। हम्म।
तो ये बढ़िया और बजट फ्रेंडली कैबिनेट है जो हम अनबॉक्सिंग करके देखेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। इसके अलावा आप अपने डेटा को स्टोर करने के लिए एच एस डी ड्राइव जो है यहाँ पे आप डलवा सकते हो।
हाँ,
तो ये पूरा कंप्लीट PC Build बनता है, तो ये भी रिक्वायर होता है।
तो अभी ये जो हमारा ये पीसी के लिए हमने ये टू टी बी वाली ड्राइव सिलेक्ट की है, आ, क्योंकि डेटा लार्ज होता है तो हाँ फोर के तो पहले ये टू की टू टी बी की ड्राइव इनफ है और आगे ज़्यादा ड्राइव आप डाल सकते हैं।
हम्म। फोर के होता है। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। तो अभी जो ये PC Build कंप्लीट करते हैं और हम मिलते हैं आगे।
तो दोस्तों 4K वीडियो एडिटिंग के लिए पीसी जो है बिल्ड हो चुका है। स्पेसिफिक जो है 4K के लिए ये कॉन्फ़िगरेशन आपने सजेस्ट किया है, तो किस तरह से वर्क करता है 4K में ये?
देखिए, जो 4K का रेजोल्यूशन होता है वो अल्ट्रा यूएचडी मतलब कि जो अड़तीस सौ चालीस बाई इक्कीस जीरो छः का पिक्सल रेजोल्यूशन होता है। एच डी रेगुलर फाइल से चार गुना ज़्यादा है।
ओके।
और जो एच डी की जो एक रेगुलर फाइल है, वन में एक मिनट की जो क्लिप होती है वो अप्रोक्स हम जो कैलकुलेट करें जो कोई भी DSLR की, इसमें भी अभी जो कोई वन डी एक्स वाला या तो सोनी अल्फ़ा वाला है तो तीन सौ एम बी की क्लिप मिलती है। अगर उसी क्लिप को हम सौ एफ पी एस में, एफ पी बी एस में जो शूट करते हैं तो पच्चीस सौ एम बी जितनी उतनी साइज़ हो जाती है। ये तो सिर्फ एच डी की बात हुई है। अगर फोर के की बात हम करेंगे तो फोर के के लिए क्या है कि जो थर्टी एफ पी पी एस में जो कोई भी शूट करता है तो उसकी फाइल है चौंतीस सौ एम बी की फाइल बनती है एक मिनट की क्लिप। और जो सिक्सटी एफ पी एस में जो शूट करता है तो करीब छः हज़ार सात सौ एम बी जितनी एक मिनट की फाइल बनती है। तो ऐसी लार्ज फाइल है, उसे हैंडल करने के लिए कोई अच्छा सा जो कॉन्फ़िगरेशन चाहिए, उसमें जो ज़्यादा सा कोर हो, ज़्यादा रैम हो, अच्छी वाली एच डी डी हो और अच्छा ग्राफिक कार्ड हो, तो फिर भी ये बजट वाली बने। तो इसी हिसाब से हमने जो कॉन्फ़िगर किया है, ये राइजन नाइन है, ट्वेल्व कोर, ट्वेंटी फोर थ्रेड है। तो उसका जो मदरबोर्ड है P C I generation four वाला, वो वन ट्वेंटी एट जी बी तक रैम हैंडल कर सकता है। और जो बेटर रिजल्ट अभी हमने थर्टी टू जी बी डाला है, सिक्सटी फोर भी डाल सकते हैं। और उसमें जो हमने एन वी एम ई डाली है, जो सैमसंग की बेस्ट वाली है, जो फाइव हंड्रेड जी बी की, और जो स्टोरेज के लिए जो जिसमें वर्क करता है, वर्किंग ड्राइव के लिए भी मैं एन वी एम ई सजेस्ट करता हूँ कि वन टी बी या टू टी बी की एन वी एम ई हम डाल सकते हैं। और जो ग्राफिक कार्ड हमने कोड्रो सीरीज का डाला है टी वन थाउजेंड, जो फोर के को हैंडल करने के लिए कैपेबल है।
तो आपने काफ़ी अच्छा जो है कॉन्फ़िगरेशन बना के दिया हमारे सब्सक्राइबर को। इसी तरह के जो है PC Build के वीडियो हम बनाते रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और राजू भाई जो है पिछले पंद्रह साल से PC Build का जो है ये बिज़नेस कर रहे हैं। काफ़ी सारे लोगों को जिन्होंने सॉल्यूशन प्रोवाइड किया है, जो वीडियो एडिटिंग करते हैं, ग्राफिक्स का काम करते हैं, Animation का काम करते हैं, तो इनके पास काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है और इनके पास जो है अपडेटेड चीज़ें भी काफ़ी आती रहती है। तो अभी जो इन्होंने कोड्रो का जो आपको बेस्ट ग्राफिक कार्ड दिख बताया है, उसका जो रिज़ल्ट है वो एनवीडिया के जो गेमिंग सीरीज़ से है कि ग्राफिक कार्ड है जिसका चालीस पचास हज़ार रुपये तक खर्च करोगे तब परफॉर्मेंस मिलता है, वही परफॉर्मेंस आपको जो है एक क्वाड्रो सीरीज़ का professional level graphic card suggest करके वो जो है आपको इम्प्रूव कर दे रहे हैं। तो मेन बेनिफिट होता है कि जब कोई एक्सपर्ट का जो हम राय लेते हैं, सजेशन लेते हैं, तो उनको पता होता है कि हमारे रिक्वायरमेंट और बजट के हिसाब से क्या हमारे लिए सही रहेगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। थैंक यू राजू भाई आपका।
थैंक यू गौरव.
जी, और आप सभी का भी धन्यवाद जिन लोगों ने जो है ट्रस्ट करके जो है हमसे पीसी बाई करी है। और जो लोग करना चाहते हैं तो हम गुजरात से है, राजू भाई राजकोट से है, तो आपको जो भी पीसी वगैरह बनवाने हैं आप बनवा सकते हो और आपको जो है ऑल ओवर इंडिया में कहीं पर भी जो है शिप कर देंगे।
मैं भी एक बार सभी सब्सक्राइबर का थैंक यू बोलना चाहता हूँ, जो भी जिसके सपोर्ट से हम ये पूरे इंडिया में पीसी ले रहे हैं और उसके सेटिस्फाई है, तो मैं उन सभी को धन्यवाद देता हूँ।
जी।
और फिर भी जो हमारी जो चैनल है उसको सब्सक्राइब ज़रूर करें।
Thank you for watching friends, फिर मिलते हैं, बाय बाय।
Bye bye.